नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज के बारे में। तो डिटेल्स एनालिसिस आपके सामने मैं दिखाऊँगा। जो वीडियो को पूरा लास्ट तक प्लीज़ देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इस तरीके से अपडेट पाने के लिए। सबसे पहले मैं बात करूंगा VBL के ऊपर। तो वरुण बेवरेजेस लिमिटेड, जिसके बारे में चर्चा हर जगह पे हो रहा है, मैं भी आपको बहुत पहले से ही इस कंपनी के ऊपर वीडियो बना के दे रहा हूँ। मैं बार-बार आपको यही बोल रहा था कि इस कंपनी के ऊपर जो ग्रोथ कंपनी कर रहा है और जिस तरीके से पोटेंशियल कंपनी दिखा रहा है वो धमाका जैसे है। और कंपनी ने कुछ अपडेट दिया, मतलब बोर्ड मेंबर ने जो अपडेट दिया वो अपडेट मुझे लगता है कंपनी में और भी बड़ा धमाका होने वाला है। तो ऐसे बात मैं क्यों कर रहा हूँ, चलो मैं सबसे पहले वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले एक, एक पॉइंट्स आप जरूर देखिएगा। इस कंपनी के ऊपर निवेश करने से पहले दो पॉइंट्स याद रखना। कंपनी अभी मतलब ओवर वैल्यूड है, मतलब हायर वैल्यू, मतलब वैल्यूएशन जो है वो हायर लेवल तक पहुंच चुके हैं। पी रेशियो इसका 66 क्रॉस कर चुके हैं, इंडस्ट्रीज पी रेशियो से भी ज़्यादा है और खुद का पी रेशियो से भी बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब हायर चांसेस है वो कंपनी कभी ना कभी थोड़ा सा करेक्शन तो दिखाएगा। तो उसमें आपको चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं। कंपनी में जो स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ के हिसाब से कंपनी काम कर रहा है। तो रही बात कंपनी के कुछ अपडेट्स का, देखिए अपडेट्स ध्यान से देखिएगा। कंपनी ने यहाँ पे कुछ अपडेट्स दिया, क्या अपडेट है देखिए। कंपनी कुछ न्यूज प्रोडक्ट्स किया, मतलब प्रोड्यूस किया। तो कौन सा न्यूज़ है देखिए, the company is focusing on new जो परफॉर्मेंस लाइक वैल्यू एडेड, यहाँ पे देख सकते हैं डेयरी, स्पोर्ट ड्रिंक्स, साथ ही साथ आप देखते हैं जूस सेगमेंट। मतलब कंपनी टारगेट रखे हैं जो डेयरी कैटेगरीज में, डी साथ ही साथ स्पोर्ट ड्रिंक में। स्पोर्ट ड्रिंक मतलब देखिए एनर्जी ड्रिंक्स के बारे में बात आप तो बहुत जगह पे सुन चुके हैं। तो इस तरीके से कंपनी बता रहा है कि स्पोर्ट ड्रिंक्स भी कंपनी मार्केट में लॉन्च करेंगे और स्पोर्ट ड्रिंक भी कंपनी के जितने सारे हैं, तो जैसे माउंटेन ड्यू, इसको स्पोर्ट, स्पोर्ट ड्रिंक्स के हिसाब से देखा जाता है। तो इस तरीके से प्रोडक्ट कंपनी बनाते हैं। तो उसके ऊपर कंपनी बता रहा है कि और भी ध्यान देंगे। जूस, जैसे जूस मतलब कंपनी के जो प्रोडक्ट है जो है स्लाइस, आप सभी जानते हैं स्लाइस के बारे में। तो स्लाइस इसी का ही ब्रांड है और स्लाइस का ब्रांड के हिसाब से कंपनी जूस सेगमेंट के ऊपर भी और भी ग्रोथ कराने वाला है। अलग-अलग जूस प्रोडक्ट कंपनी खुद मार्केट में ले आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए सस्टेन ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हैं मोमेंटम। तो कंपनी एक्सपेक्ट कर रहा है कि अपकमिंग फ्यूचर में कंपनी का ग्रोथ होगा। तो एक पॉइंट मुझे उतना खास नहीं लगा, मगर मुझे एक, एक पॉइंट कंपनी का बहुत खास लगा, वो है कंपनी का नया प्रोडक्ट। आप देखेंगे द कंपनी इज, यहाँ पे देख सकते हैं इंक्री-, मतलब इंक्रीजिंग Distribution for energy drinks and adding more V L S I cool, देखिए V V I S I colours, तो मतलब कंपनी एनर्जी ड्रिंक्स मार्केट में क्या करने वाला है, लॉन्च करने वाला है। और कंपनी ये भी बता रहा है कि कंपनी हैज, यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब रिपोर्ट कर चुके हैं कैपेसिटी ग्रोथ करने के लिए और वो भी वैल्यू एडेड करने के लिए डेयरी, स्पोर्ट्स और ड्रिंक्स एंड जूस। तो फाइनेंशियल ईयर में कंपनी बता रहा है इस सेगमेंट में कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ करेगा। तो ये कुछ पॉइंट्स, जो पॉइंट्स आपको बहुत तेजी से ग्रोथ कराएगा इस कंपनी को। साथ ही साथ आप और भी एक पॉइंट्स देख लीजिए, कंपनी ये भी बता रहा है कि गेटरेड विल बी, आप देख सकते हैं, mass marketed and made available to more outlet from early next year. इसका मतलब कंपनी बता रहा है जितने इसका आउटलेट है, मतलब जितना इसका जगह पे कंपनी प्रोडक्ट बेचते हैं वो आउटलेट क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट कुछ ईयर्स में कंपनी बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं। ये सारे पॉइंट्स यही मेजर करते हैं कि कंपनी के अपकमिंग सीजन में, अपकमिंग ईयर्स में और भी बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा। देखिए आप सभी जानते हैं कंपनी के जो पॉपुलर ब्रांड है वो ब्रांड क्या है, पेप्सी। तो पेप्सी सबसे ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड है। अगर मार्केट में जाएंगे तो आपको पेप्सी का ही product, Coca Cola and Pepsi, ये दोनों का ही प्रोडक्ट मिलेगा। तो इस दोनों प्रोडक्ट के मार्केट को यहाँ पे स्ट्रेंथ देकर रखा है। आप देखेंगे इसका और क्या ब्रांड है, आप ध्यान से देखिएगा तो पेप्सी है, साथ ही साथ आप देखेंगे तो माउंटेन ड्यू भी है। तो इस तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट देखिए, इस तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट दिखेगा जो प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी मार्केट को अच्छी तरीके से कैप्चर करके रखा। तो इसका एक्चुअली आप प्रोडक्ट ब्रांड देखेंगे तो और आपको और भी कुछ पता चलेगा। चलो और प्रोडक्ट में चले जाते हैं। देखिए क्या क्या है, स्लाइस जो मैं पहले बोल चुका हूँ, ट्रॉपिकाना जो जूस सेगमेंट के ऊपर काम करता है, साथ ही साथ Pepsi, Pepsi black, Mountain Dew, Sting, seven Up, Mirinda, तो ये सारे ब्रांड्स पॉपुलर ब्रांड है। देखिए क्रीम बेल, तो जो, जो इसका देखा जाए तो डेयरी प्रोडक्ट के हिसाब से काम करते हैं। तो इसका मतलब कंपनी के जो फ्यूचर स्ट्रेंथ है वो बहुत स्ट्रांग है। एंड फ्यूचर में देखिए इस तरीके से प्रोडक्ट का डिमांड और भी बढ़ने वाला है। देखिए जितना गर्मी का मौसम बढ़ेगा तो उतना लोग इस तरीके से कोल्ड ड्रिंक्स टाइप, मतलब कोल्ड ड्रिंक्स टाइप प्रोडक्ट को कंज्यूम करेंगे और कोल्ड ड्रिंक्स टाइप प्रोडक्ट को वो ज़्यादा से ज़्यादा पियेंगे। तो इस हिसाब से कंपनी का डिमांड बढ़ेगा। देखिए इस गर्मी, गर्मी के मौसम, अभी देखिए कंपनी का सीजनेबल बिजनेस चला है, तो अभी जो गर्मी का मौसम है अभी देखना है क्वार्टर वन में, मतलब क्यू वन में किस तरीके से रिजल्ट होते हैं। अगर रिजल्ट धमाका हुआ तो सोच लेना कंपनी का बिजनेस ठीक ठाक चल रहा है। अगर इस टाइम कंपनी का हालत खराब हुआ तो सोचना कंपनी के ऊपर अंदर कुछ गड़बड़ी चल रहा है। तो मैं इस तरीके से मेजर करके देखता हूँ, तो आपको आपके साथ भी जरूर शेयर करूंगा। तो इसलिए मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए और एक लाइक भी जरूर कर देना। देखिए कंपनी की जो स्ट्रेंथ है उसके बारे में एक बात मैं आपको हमेशा बोलता आया हूँ कि कंपनी आपको अच्छा खासा धमाका रिटर्न दिया। किस तरीके से रिटर्न देखिए, पाँच साल में कितना, पचास परसेंट के आसपास, तीन साल में एट्टी परसेंट और एक साल में एक सौ तीस परसेंट के आसपास रिटर्न दिया।
देखिए ऐसे ऐसे नहीं कि कंपनी सिर्फ रिटर्न ही दे रहा है। देखिए कंपनी का हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव दिखेगा, हर पैरामीटर, चाहे वो सेल्स ग्रोथ हो, चाहे वो प्रॉफिट ग्रोथ हो, चाहे वो रिटर्न ऑफ इक्विटी हो, ये सारे पैरामीटर्स आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक स्ट्रेंथ है, वो स्ट्रेंथ यहाँ पे यही बता रहा है कि कंपनी का किस तरीके से ग्रोथ हो रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे बेचा, उल्टा देखिए आप एफ ने थोड़ा सा माल यहाँ पे इंक्रीजिंग किया। तो दोनों तरीके से देखा जाए तो कोई बेच रहा है, कोई खरीदारी कर रहा है, तो अल्टीमेटली इंस्टीट्यूशन बने हुए हैं। तो इसलिए इस कंपनी के ऊपर आपको लॉन्ग जर्नी के लिए सोचना चाहिए। रही बात चार्ट पैटर्न का, तो मैं आपको मेंशन कर ही दिया था कि ये जो ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, उस ट्रायंगल पैटर्न में वन डे कैंडल आपको कर दिया था। देखिए यहाँ पे मैं आपको मेंशन किया था, यहाँ पे जो ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है उस एंगल पैटर्न को अगर ब्रेक करे तो एक बड़ा रैली दिखेगा। तो यहाँ पे इस कैंडल ने ब्रेक किया और इसके बाद देखिए जर्नी किस तरीके से किया। मेरे हिसाब से हायर साइड में और भी जाने के लिए कंपनी तैयार हो चुके हैं। अभी देखना बाकी है किस तरीके से वो ग्रोथ करेगा, क्योंकि मैं पहले से आपको मेंशन किया था मेरे टेलीग्राम चैनल में, आपको इस लेवल ब्रेकआउट होने के बाद आपको एंट्री लेवल मिलेगा। तो मैं खुद एंट्री लेकर बैठा हुआ हूँ, मेरा टारगेट ऑलमोस्ट हो चुके हैं, फिर भी मैं थोड़ा सा होल्ड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा और भी अपट्रेंड मूवमेंट देखने को मिल रहा है। सेकेंड जो कंपनी है जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए ये भी एक केमिकल इंडस्ट्रीज के ऊपर काम करते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर कंपनी का क्वार्टरली जो रिजल्ट आया, तो रिजल्ट में अच्छा खासा रिजल्ट धमाका देखने के बाद कंपनी ने कुछ बोर्ड ने कुछ डिसीजन लिया, वो डिसीजन आपके साथ में शेयर करूंगा। तो देखिए कंपनी बता रहा है कि क्वार्टर फोर का रिजल्ट थोड़ा सा वीकनेस होने के पीछे कारण बहुत भी है। जैसे यूएस और यूके ये दोनों जगह पे, यूरोप कंट्रीज में और यूएस में कंपनी में टेम्पोरली यहाँ पे देखिए स्लो डाउन देखने को मिला। देखिए कंपनी विटनेस यहाँ पे देखिए आप खुद ही देख सकते हैं temporarily slow down in the US and Europe quarter four, मतलब कंपनी के ऊपर स्लो डाउन देखने को मिला इस कंट्रीज के ऊपर। देखिए फाइनेंशियल जो परफॉर्मेंस है वो रेवेन्यू डाउन ग्रोथ में है और वो भी कितना 21% सीक्वेंटली। इसका मतलब कंपनी के डाउन ग्रोथ होने के पीछे एक ही कारण है, कंपनी के ऊपर बाहर की जो एक्सपोर्ट है, कंपनी के एक्सपोर्ट के परसेंटेज कम हो चुके हैं। हाँ, कंपनी में एक पॉजिटिव पॉइंट्स भी है। देखिए कंपनी बता रहा है कि डोमेस्टिक मार्केट में ग्रोथ हुआ है अच्छा खासा, जहाँ पे ईबिटा मार्जिन में अच्छा खासा ग्रोथ हुआ 27% के आसपास, और वो भी quarter of quarter and year of year. इसका मतलब क्वार्टर में भी 27% का ग्रोथ हुआ और ईयर ऑफ ईयर में भी अच्छा खासा ग्रोथ हुआ। तो अपकमिंग ईबिटा मार्जिन कंपनी बता रहा है कि 39.9% के आसपास ग्रोथ होने वाला है। ये ग्लोबली मार्केट में यूएस और यूरोप मार्केट में अगर पॉजिटिविटी देखने को मिला तो अच्छा खासा एक ग्रोथ जरूर दिखेगा। देखिए कंपनी का यही कहना है, कंपनी देखिए खुद का जो कैपेसिटी है आप देख सकते हैं all plant all plant are expected to run at fully capacity by the March 2024। इसका मतलब कंपनी के हर प्लांट यही बता रहा है कि तेजी से ग्रोथ करेगा खुद का जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज करने में। तो कंपनी ये भी बता रहा है कि कंपनी एक्सपेक्ट कर रहा है जो ग्रोथ है वो 24 में शायद आपको उतना ज़्यादा नहीं दिखे, मगर 2025 में आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा और वो भी पीक अप लेवल में होगा। तो एक कुछ पॉइंट्स जो मैनेजमेंट ने कहा है, जो देखिए अब होगा कि नहीं होगा वो तो आपको बाद में ही पता चलेगा, मगर कंपनी ये भी बता रहा है कि जो कंपनी कंट्रीब्यूट मतलब कंट्रीब्यूट करते हैं एक्सपोर्ट के ऊपर। टोटल रेवेन्यू में 68% ग्रोथ होगा, मतलब 68% ग्रोथ हुआ है 2023 में, और वो 2022 में कंपनी का ग्रोथ कितना था, 60 था। इसका मतलब 60 से डायरेक्ट 68 बना और कंपनी एक्सपेक्ट कर रहा है अपकमिंग ईयर्स में 18 टू 20% ग्रोथ यहाँ पे ईबिटा मार्जिन में होने वाले हैं। तो इसका मतलब कंपनी में अच्छा खासा ग्रोथ फ्यूचर में आ सकते हैं। देखिए रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न का, तो मुझे थोड़ा सा वीकनेस देखने को मिला चार्ट पैटर्न में, क्योंकि कंटिन्यूसली बाई होने के बाद एक कंटिन्यूसली सेल ऑफ भी देखने को मिला। तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग एक सपोर्ट जोन था, क्योंकि इस रेंज को होल्ड करने के बाद एक बड़ा रैली देखने को मिला था। इसका मतलब यही रेंज कंपनी के लिए एक सपोर्ट बन चुके हैं। तो सपोर्ट को बार बार वो रिटेस्ट कर रहा है, ऊपर साइड तो जा नहीं रहा, कंपनी का वॉल्यूम भी डिक्रीज हो रहा है। इसका मतलब सेलर अभी भी सेल करते जा रहे हैं, कोई भी बायर यहाँ पे जितने बायर आ रहा है उसको सेल करते जा रहे हैं, मतलब उसको बेचते जा रहे हैं। इसका मतलब हायर चांसेस है शेयर के ऊपर गिरावट का होगा। तो गिरावट अगर होगा तो 200 डेज सबसे पहले एक सपोर्ट होगा। तो अगर 200 डेज ये में सपोर्ट बनेगा, उसके बाद अगर गिरावट हुआ तो बिग फॉल आपको देखने को मिल सकता है। और वो रेंज, इस रेंज को अगर ब्रेक करे तो नेक्स्ट लेवल आपको अट्ठाईस सौ रुपीज़ के आसपास देखने को मिल सकता है। तो इतना जल्दबाजी मत करना, कंपनी के ऊपर अपकमिंग सीजन में पॉजिटिविटी देखने को दीजिए, उसके बाद थोड़ा सा पॉजिटिविटी बात आए तो इस कंपनी के ऊपर एंट्री लेने के लिए हम लोग तैयार रहेंगे। लास्ट जो कंपनी जिसका नाम है राधा गोविंद कमर्शियल लिमिटेड, जो देखा जाए तो एक ट्रेडिंग कंपनी है। इस कंपनी के बारे में बातचीत बातचीत क्यों कर रहा हूँ क्योंकि कंपनी का जो अट्ठाईस रुपीज़ के जो प्राइस है, कंपनी इस अट्ठाईस रुपीज़ प्राइस को दो टू पॉइंट एट रुपीज़ में लेके जाना चाहते हैं। इसका मतलब कंपनी जो फेस वैल्यू है दस रुपये है, उसको एक रुपये कंपनी बनाने वाले हैं। और इसका डेट आ चुके हैं, अनाउंसमेंट कंपनी कर चुके हैं। डेट अब मेंशन किया गया है जून एट, आठ तारीख को जून मंथ में कंपनी इसको स्प्लिट करेगा। तो उसके लिए आप इंतजार करिएगा। अगर इस तरीके से कंपनी को वो स्प्लिट पाना चाहते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये सारे information as a education purpose में लीजिए, कोई भी इन्वेस्टमेंट का रिकमेंडेशन नहीं है। तो मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ कि मैं आपको रिकमेंड करूँ कि इस कंपनी के ऊपर बाई सेल करिए। देखिए आपको मैं एजुकेशन पर्पस में इसीलिए बताता हूँ क्योंकि आपको भी पता चले, आपको भी सारी जानकारी मिले, किस जानकारी से आप खुद डिसीजन ले पाए कि मुझे किस में रहना है और किसको एग्जिट करना है। ये था कुछ अपडेट्स। मेरे वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.